नमस्कार दोस्तों, आज एक नई वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज का जो वीडियो है वो हैम्फर सिरप के ऊपर है, जो कि एल्केम कंपनी का आता है। यदि हमें खून की कमी और ये समझिए कि हाँफने की स्थिति हो जाए, हम थके थके से महसूस हो, तो उस स्थिति में हैम्पर सिरप का जो है इस्तेमाल करना चाहिए। भोजन के बाद इसको 10 एमएल आप लेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर है और अच्छा रिजल्ट है हैम्पर सिरप का। एक सौ पचास रुपये के आसपास एम आर पी है हैम्पर सिरप की। और देखिए हैम्पर सिरप जो है वो इसमें देखिए फेरस सल्फेट है, फोलिक एसिड है, साइनाकोबालामिन है, जिंक सल्फेट है और डी बायोटिन है। तो एक एक करके समझ लेते हैं कि इसका क्या क्या कार्य है। तो देखिए जो जिंक सल्फेट है इसमें सबसे नीचे शुरू करते हैं। याददाश्त मजबूत बनाने में, यानी भूलने की यदि कोई बीमारी होती है तो जिंक सल्फेट की उपस्थिति उसे ख़त्म कर देती है, ठीक कर देती है। देखिए डी बायोटिन इसमें दिखाई दे रहा है। डी बायोटिन में क्या रहता है कि जब वजन आपका घटे और कुपोषण की स्थिति आपको हो, विटामिन प्रोटीन इनकी यदि आ, कमी हो, प्रॉपर जो है आपका बॉडी जो है प्रॉपर भोजन में से आ, इन चीज़ों का अवशोषण नहीं कर पा रहा हो, उसको ले नहीं पा रहा हो, तो ये जो कंटेंट है ये उसको प्रॉपर एब्जॉर्ब करने में मदद करता है डी बायोटिन। तो इस तरह से हम जो भी खाना खाते हैं वो उसके आहार पूरक के रूप में डी बायोटिन जो है वो काम करता है, उसको अच्छे से पचाने के इसमें बड़ा ही सहयोगी होता है डी बायोटिन, जो कि हैम्पर सिरप में आपको दिखाई दे रहा है। देखिए डी बायोटिन का और उपयोग है कि बाल आपके झड़ रहे हैं, नाखून टूट रहे हैं और त्वचा पर चकते जैसे पड़ रहे हैं और स्किन जो है आपकी रूखी रूखी लग रही है, तो ये मान के चलिए कि आप हैम्पर सिरप का सेवन यदि करते हैं सवेरे शाम भोजन के बाद, तो आपको फिर ये मान के बिल्कुल आश्वस्त हो जाना चाहिए कि आपको चिंता चिंता देखिए अवसाद की स्थिति यदि होती है तो भी इस सिरप को आप यदि पीते हैं तो उससे अवसाद के क्षणों में जो बेचैनी होती है, जो तकलीफ होती है, उससे मुक्ति मिलती है। तो हैम्फर सिरप अवसाद चिंता की स्थितियों को भी दूर करता है। उसके बाद देखिए इसमें साइनाकोबालामिन है, भोजन पाचन में बड़ा ही उपयोगी होता है। भोजन का जब पाचन होता है तो विटामिन बी ट्वेल्व की भूमिका, जिसको हम साइनाकोबालामिन कह रहे हैं, वो बड़ा ही उपयोगी होती है। और सेल्स के निर्माण में, मतलब एनीमिया की स्थिति में जब खून की कमी हो जाती है तो रेड ब्लड सेल्स यानी लाल रक्त कणिकाओं की वृद्धि में इसका जो है वो योगदान है। उसके बाद देखिए न्यूरोपैथी और नर्व कोशिकाएं, जो नर्वस सिस्टम है उसको मजबूती प्रदान करने का काम जो है वो हैम्फर सिरप करता है। बड़ा ही डिलीशियस फ्लेवर है, स्वाद इतना अच्छा है कि एक बार पीने के बाद ऐसी इच्छा होती है कि कम से कम चार पाँच ढक्कन पी ले, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। और रोज़ आप जिस समय पर इस सिरप को ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए दोपहर में आप इसको पी रहे हैं तो अगले दिन भी दोपहर में ही लें तो ज़्यादा अच्छा है। किसी दिन आप यदि हैम्पर सिरप पीना भूल गए तो फिर अगले दिन ऐसा नहीं है कि डबल लेना है, उतनी ही मात्रा में लेना है जितना आप रोज़ लेते हैं, दस एमएल के आसपास। डॉक्टर की पसंद से ही गर्भवती महिलाएँ और स्तनपान कराने वाली महिलाएँ यदि परमिशन के बाद लेती है तो बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट जो है होता है। तो कुल मिला के वज़न बढ़ाने में भी सहायक है, आपको स्फूर्तवान, चुस्ती फुर्ती आपके शरीर में हमेशा बनाए रखेगा हैम्पर सिरप। और एल्केम कंपनी का बहुत ही खूबसूरत दिखाई भी दे रहा है और इसके गुण भी बिल्कुल इसी तरह से हैं। इसमें एक है जो ख़ास सबसे फेरस सल्फेट जो कि खून बढ़ाने में हमारी एनीमिया की जो कमी है, एनीमिया की जो स्थिति है उसको ठीक करने में काफ़ी मददगार होता है। तो लगभग डेढ़ सौ रुपये हमारे की पी का सिरप है। इसको लो टेम्परेचर पर रखें, मतलब 25 डिग्री से ऊपर वाले टेम्परेचर वाली जगह पर ना रखें। और जब भी इस सिरप का आप उपयोग करें तो ये थोड़ा सा इसको शेक कर लें ताकि वो जो इंग्रेडिएंट है वो प्रॉपर जो है वो डिजॉल्व हो जाए। तो इस तरह से इस सिरप की जितनी भी जानकारियाँ थी। अच्छा देखिए, इसमें यदि आपको लेने के बाद आपको दस्त लगने की स्थिति हो जाए और कुछ इन्फेक्शन जैसी स्थिति महसूस करो करें आप, वोमिटिंग की स्थिति हो, मछली की स्थिति हो, तो उस स्थिति में आप इसका सेवन बंद कर दें और डॉक्टर के पसंद के बाद ही फिर से इसे शुरू करें। तो ये एक छोटा सा वीडियो हैम्पर सिरप के ऊपर था। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।